Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली tanduri sauce pasta. तो चलो बिना टाइम वेस्ट की रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई ले लो, उसमें डाल दो पानी। पानी डालने के बाद इसमें डाल देना है नमक, साथ में डाल देंगे pasta. अच्छे से इसको मिला लेना है, ठीक है। अभी हम इसमें डाल देंगे oil. Oil कंपलसरी डाल देना, इससे जो आपके pasta है ना पकने के बाद एकदम खुले खुले बनेंगे, ठीक है। तो oil कंपलसरी डालना। oil डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और जैसा हम नॉर्मली pasta पकाते हैं उसी तरह आपको ये वाली भी pasta पका लेना है, ठीक है गाइस। तो देख सकते हैं pasta ऑलमोस्ट पकने को आ गए हैं और ये मेरा pasta एकदम अच्छे से पक गया है। इसी तरह आपको भी कर लेना है। इसके बाद pasta को छन्ने की मदद से छान लेना है, जिससे आपके pasta भी अलग हो जाएगा और पानी भी अलग हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह आपके पास जो छाननी होगी उससे आपको ये pasta और को छान लेना है, ठीक है। इसके बाद वापस कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डाल देंगे oil. तो मैं इसमें यूज कर रही हूँ दो बड़े चम्मच oil, ठीक है गाइस। oil डाल दिया है, इसको एकदम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो oil गर्म हो गया है। इसके बाद मैं इसमें डाल दूंगी rai, साथ में डालेंगे जीरा और अभी मैं इसमें डाल दूंगी लहसुन। लहसुन डालने के बाद इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे ग्रीन मिर्ची। ग्रीन मिर्ची डालने के बाद साथ में डाल देंगे ऑनियन। तो मैंने इसमें डाला है दो मीडियम साइज ऑनियन। ऑनियन को बड़े बड़े टुकड़ों में ही किया कट कर लिया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट के बाद इसमें ऐड कर देंगे टोमेटो। टोमेटो को भी इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में कट करोगे तो भी चलेगा, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और टोमेटो को भी अभी इसको हम ढक्कन लगाकर पका लेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गई है गाइस, एक बार वापस से चला लेना है ताकि ये नीचे चिपके नहीं और जले भी नहीं। इसके बाद इसमें एक एक करके सारे मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिल्ली पाउडर दो बड़े चम्मच। इसके बाद डाल दूंगी हल्दी पाउडर हाफ चम्मच। उसके बाद इसमें डाल देना है धनिया पाउडर एक चम्मच, ठीक है। इसके बाद इसमें डाल देंगे जीरा पाउडर हाफ चम्मच और साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, ठीक है गाइस। तो इसी तरह आपको भी कर लेना है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला आपस में सब जगह अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखो मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसको ढक्कन लगाकर पका लूंगी दो मिनट के लिए। दो मिनट हो गए हैं, वापस एक बार इस तरह से चला लेना, नहीं तो नीचे जल जाएगा, ठीक है। तो अभी ऑलमोस्ट ये रेडी हो गया है। तो इसके बाद इसको है ना सब थोड़ा ठंडा कर लो पूरा और फिर मिक्सर के जार में इसको लेकर पीस लेना है, ठीक है। तो पहले ठंडा कर लेना फिर पीस लेना। इसके बाद वापस से कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डाल देंगे oil और oil को एकदम अच्छे से गर्म हो गए देंगे। इसके बाद इसमें डाल देना है जीरा, साथ में डालेंगे थोड़े से रेड चिली पाउडर और जो भी हमने मिक्सर में पीस लिया है वो पूरा इसमें ऐड कर देना है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
और ये मतलब ग्रेवी देख सकते हो थोड़ी सी जाड़ी है तो इसके लिए पानी ऐड कर देना है। वापस से एकदम अच्छे से इसको मिला लेंगे इसी तरह। और ये वाले tanduri sauce pasta एक बार ज़रूर ट्राई करना। उबाल आने देंगे तो देख सकते हो उबाल आ गया इसमें। इसके बाद इसमें डाल देंगे एक पैकेट pasta मसाला, ठीक है? तो अभी हम इसमें डाल देंगे pasta. जो अभी हम लोग ने pasta स्टीम करके रखे थे वो pasta इसमें पूरे ऐड कर देने हैं। इसके बाद इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना ताकि जो पास्ते में सॉस हर जगह से एकदम अच्छे से लग जाए, ठीक है? तो इसी तरह आपको भी कर लेना है। और गाइस ये वाला tanduri sauce pasta की रेसिपी एक बार ज़रूर बनाना, आपको बहुत ही पसंद आएगी। बनती लेट है लेकिन बहुत ही अच्छी लगती है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी। इसके बाद इसमें डाल देंगे बटर थोड़ा सा और साथ में डाल देंगे हरा धनिया। इससे इससे बहुत ही अलग सा फ्लेवर आ जाता है, ठीक है? अच्छे से इसको एकदम अच्छे से वापस से मिक्स कर लेना है इसी तरह, और एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी। तो देख सकते हो हमारा tanduri sauce pasta बनकर तैयार हो गया है। देख सकते हो कितना अच्छा बना। और ये वाली रेसिपी एक बार बनाओगे तो बार बार इसी तरह से आप ये pasta बनाओगे। ये मतलब थोड़ी सी स्पाइसी और एकदम चीज़ी टाइप बनता है pasta, बहुत ही अच्छा सा इसमें फ्लेवर भी आता है और बहुत ही मज़ा भी आता है खाने में। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना, ठीक है गाइस? Thank you.